हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है। देखिए मैं आपको ब्लाउज का डिज़ाइन बता रही हूँ। डबल फोल्ड में कपड़ा है और कपड़े का लंबाई 14 इंच है, चौड़ाई इसका 10.5 इंच है। देखिए जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे मार्क लगा कर के अलग कर देंगे। गले का चौड़ाई 2.5 इंच है, 3 इंच शोल्डर है, आर्म होल 6 इंच है, 1.5 इंच पे गोलाई दे देंगे। गले का लंबाई 10.5 इंच 10 इंच है। गले का लंबाई 10 इंच है फ्रेंड्स। 2.5 इंच पे ऐसे मार्क लगा लेंगे। अब इस तरह गले का शेप दे देना है ऐसे। और यहाँ फिटिंग का मार्क लगाएंगे। 9 इंच का फिटिंग है, 1.5 इंच इसमें कपड़ा अधिक है। नीचे 8 इंच पे फिटिंग लगा करके यहाँ पर मार्क लगा लेंगे और इसे कट कर देना है। देखिए ऐसे। और ये ब्लाउज पीस है। ब्लाउज पीस में फ्रेंड्स थोड़ा थोड़ा कढ़ाई भी है। देखिए तो हम इसे, ये बैक पार्ट का है और यहाँ बीच में मार्क लगा करके जो बीच ब्लाउज पीस में जो बीच का मार्क है उस पर हम सेट करके चारों तरफ पिन से सेट करके कटिंग कर लेंगे। और यहाँ देखिए नीचे सिलाई लगाएंगे और चारों तरफ का पिन हम निकाल लेंगे। और यहाँ देखिए ऐसे करके हम अस्तर वाले कपड़े पर चाप सिलाई लगाएंगे। देखिए अब दोनों को ऐसे मिला करके कॉर्नर पर एक और सिलाई लगाएंगे।
देखिए फ्रेंड्स, अब चारों तरफ ऐसे मिलाकर हम पिन लगा लेंगे। देखिए, आप पिन लगाना यदि नहीं चाहती हैं तो आप चारों तरफ सिलाई लगा करके इसे अच्छे से सेट कर लें। यहाँ देखिए, पाइपिंग बनाने के लिए हम तिरछा पट्टी करके रेडी करी हूँ और इसे डबल फोल्ड में करके हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। छोटा छोटा यदि कपड़ा होगा तो आप जोड़ करके लंबा कर लीजिए गले के अनुसार। उसके बाद यहाँ पर सिलाई लगाइए। देखिए, जो स्टोन है कपड़े का ब्लाउज पीस पर उसे निकाल लेना है, नहीं तो सुई टूट जाएगा। और पूरे गले पर हम कपड़े को डबल फोल्ड में करते हुए सिलाई लगाएंगे। और यहाँ देखिए, सिलाई हम ऊपर लेते हुए उसके बाद ऊपर वाला कपड़ा हम अंदर करेंगे और ऐसे पतला पाइपिंग बनाएंगे। अंदर सिलाई रहेगा तो हमारा ये टाइट पतला पाइपिंग बनेगा। देखिए, पूरे गले पर हम इसी तरह पाइपिंग बना लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अब डिज़ाइन बनाने के लिए कपड़ा लेंगे।
कपड़ा ऐसे लेना है, 3.5 इंच का चौड़ाई इसका है और डबल फोल्ड में कपड़ा करके यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे। आधा इंच कपड़ा को पकड़ते हुए सिलाई लगाना है। और कपड़े का लंबाई ज़्यादा है फ्रेंड्स, क्योंकि पूरे गले पर इसका चुनट होना चाहिए। हम चून वाला डिज़ाइन बना रहे हैं। अब इसे हम सीधा करेंगे डोरी को। देखिए ऐसे डोरी को सीध कर लेना है और इसे हाथ से अच्छे से ऐसे बैठा करके सिलाई नीचे रहेगा फ्रेंड्स। उसके बाद ऐसे हम चुन्नट इस पे लगाएंगे और बीचों बीच में सिलाई लगाना है। देखिए चुन्नट हमारा रेडी हो गया है। और यहाँ देखिए हम गले पर ऐसे रख करके सेट करेंगे और बीच में सिलाई लगाएंगे। जिस तरह गले का शेप है उसी तरह हम इसको लगाते हुए सिलाई लगाएंगे। और देखिए चुन्नट हमारा लग चुका है। और इस पर एक और डिज़ाइन बनाएंगे। तो डिज़ाइन बनाने के लिए हम कपड़ा लेंगे 3.5 इंच का चौड़ा और 3.5 इंच का लंबा कपड़ा। ऐसे चरकोर कपड़ा कट कर लेंगे। ऐसे मोड़ करके एक बार और मोड़ेंगे और ऐसे चुन्नट के साथ इसे पकड़ते हुए यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। इसे हाथ से सिलाई लगाना है फ्रेंड्स, तभी डिज़ाइन अच्छा दिखेगा।
इसी तरह हम 6 डिज़ाइन को बना लेंगे। और डिज़ाइन बनाने के बाद सभी डिज़ाइनों को हम एक ही में ऐसे गूँथेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, अब इसी को हम दोबारा ऐसे सिलाई लगाएंगे कि मजबूती के साथ सेट हो जाए। देखिए, और गोल राउंड में ये फ्लावर बनेगा। इसके दोनों साइड हम इसी तरह सिलाई लगा करके पक्का कर लेंगे। और यहाँ देखिए, इस पे बीच में हम बटन लगाएंगे। चाहें तो आप कपड़े से भी बटन बना सकते हैं, उसका भी वीडियो मैं पहले डाल चुकी हूँ, आप वहाँ जा कर के देख लीजिएगा। ये बटन डायरेक्ट ख़रीदा हुआ है, इसे भी अच्छे से हम सिलाई लगा कर के पक्का कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ देखिए हम ब्लाउज में लगाएंगे और जो यहाँ पर सिलाई है उस पर हम लेस लगा लेंगे। लेस हमारा पतला है फ्रेंड्स, जिससे सिलाई ढक सके। और यहाँ देखिए बीच में हम इस फ्लावर को लगाएंगे।
अब इसके चारों तरफ हम सिल करके पक्का कर देंगे। उम्मीद है कि हमारा ये blouse design आपको ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आएगा तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा कि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे और आप हमारे वीडियो देख सकें। मेरा चैनल है Shakuntla devi stitching. और यहाँ देखिए पीछे ऐसे करके हम गांठ लगा लेंगे। और देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैं पीछे जो दो टक्स है उसे भी सिल लेंगे। लंबाई इसका 4 इंच है फ्रेंड्स। और यहाँ देखिए मैं दो डोरी सिल करके रेडी रखी हूँ और इसे दोनों को ऐसे लगा लेना है फ्रेंड्स। ऊपर से 3 इंच लेते हुए हम गले पर ऐसे सेट कर लेंगे और जो एक्स्ट्रा है इसे मोड़ देंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ।